हेलो फ्रेंड्स हमारी चैनल डेली हिल टिप्स पे आपका स्वागत है अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीचिए और साथ ही वेल आईकॉन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिल सकें दोस्तों बियर से पाएं दमक्ती त्विचा और खुबसूरत बाल इसके लिए अपनाएए 10 तरीके जी हाँ दोस्तों बियर पीना काफी लोगों को पसंद होता है इसके लावा बियर पीने की कुछ फाइदे हैं और कुछ नुक्सान भी है जैसे कि अगर हम इसके फाइदों की बात करें तो इसको पीने से कीडमी स्टोन गल जाता है और शरीर से गंदगी साफ होती है लेकिन फ्रेंड्स आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बियर के सौंधरी लाब भी होते हैं जी हाँ दोस्तों बियर को पीने और लगाने दोनों से ही लाब होता है बियर को इस्तेमाल करने के कहीं तरीके हैं लेकिन इसे पीने से जियादा अच्छा होगा कि आप इसे लगाएं ऐसा इस लिए कि अउनकी जियादा वियर पीने से मुटापा बढ़ता है और हमारा लीवर हराब हुचाता है इसलिए आप इसे जियादा मात्रा में ना पिएं बलकि इसका प्रियोग फेस पर लगा कर ही करें दोस्तों क्या आप जानती हैं कि अक्सर पाटियों में नजर आने वाली बियर के कई ब्यूटी फाइदे भी है जी हाँ, अलकोहलिक प्रोपर्टी से भरी बियर आपकी स्किन और बालों के लिए भी काफी ही ज्यादा फाइदे में होती है जी हाँ, ये तवचा के साथ साथ बालों के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है इसे नशे के अलावा चेहरे के रंगत निखाने के लिए भी इस्तिमाल किया जा सकता है इसे तवचा के पोर्स में जमी हुई गंदगी साफ हो जाती है जिससे की चेहरे की कई प्रॉब्लम्स दूर हो जाती है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं बियर आपके बालों के लिए भी एक दवाई का काम कर सकती है और आपके बालों की उन प्रॉब्लम्स को दूर कर सकती है जिससे की आप लंबे समय से परिशान है बियर में माल्ट और प्रोटीन जैसे तत्व भरपूर मात्रा में मौझूद होते हैं इनसे बाल ना केवल साप और चमगदार होते हैं दोस्तों बलकि आपके बाल मजबूत भी होते हैं बियर के इस्तेमाल से बालों के जणनी की समस्क्या भी दूर होती है आईए चानिये त्वच्छा और बालों को स्वस्त बनाने के लिए बियर को कैसे यूज करना है दोस्तों चेहरे की रंगत निखाने के लिए आप दो चमच बियर में आदा चमच दही, ओलिव ओल और बादाम का पेस्ट डालिए इससे चेहरे की मसाज करिए और पांच मिनिट के बाद चेहरे को धोलीजिए इससे आपका चेहरा निखरने लगेगा अकने वर डार्क स्पोर्ट को कम करने के लिए पैक दोस्तों अगर आपकी तवच्वा भी तैलिये है और उस फर मुहासे और दाग दबों की समस्या है तो आप कौन से निजात पानी के लिए बियर को अपने पैक में मिलाकर लगाना चाहिए जी हाँ इसके लिए आप कोई भी फ्रूट पैक ले लीजिए और उसमें एक दो चोमच बियर मिला लीजिए इसको कुछ देर अपने चेहरे पर लगाकर रखिए और फिर थंडे पानी से दोलें इससे आपके तवच्वा की एक्ने वर डार्क स्पोर्ट दूर हो जाते हैं दोस्तों इसके लावा आप बियर में एक चोमच टमाटर करस मिलाईए और इसमें पांच मिनिट तक चेहरे की मसाज करने से भी आपके चेहरे के दाग धबे दूर हो जाते हैं आलोवेरा जल में थोड़ी सी बियर मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से जुरियों की समस्या दूर होती हैं और दोस्तों साथ ही से आपकी स्किन में निखार भी आता है दोस्तों, बीयर और स्ट्रॉबरी मास्क इसके लिए आप 3 स्ट्रॉबरी लीचिये और इसमें बीयर की 2-3 भूने मिलाकर एक मिक्षन तयार कर लें इस मिक्षन को अपने चेहरे पर लगा लें और 20 मिनित के लिए रहने दें आप पानी से इसे साफ कर दें ये blackheads और whiteheads को निकालता है और antioxidant गुन के साथ ही आपके चहरे में एक नहीं चमक प्रदान करता है दोस्तों इसके लावा आप थोड़ी सी beer में नीमगू करस मिलाकर चहरे पर लगाएं और सुखने के बाद पानी से धोलीचे इससे भी चहरे के blackheads दूर हो जाएंगे दोस्तों आप beer में एक चमच मिल्क पॉडर मिलाकर एक paste तयार कर लीचे अब इसे अपने चहरे पर लगाकर 15-20 मिनिट बाद अपने चहरा धोलीचे इससे होगा ये कि आपके चहरे पर निखारा आएगा और dark circles की समस्या भी दूर हो जाएगी बियर आपके तवचा के pH को balance करता है जी हाँ दोस्तों अगर आपके तवचा का pH सही नहीं है तो या तो फिर आपकी तवचा oily हो जाएगी और फिर वो बहुत ही ज्यादा रुखी हो जाएगी ऐसे में बियर उसे balance कर देता है तो इसके लिए आपको बियर को रोज अपने चहरे पर लगाना चाहिए इससे आपकी तवचा का कसाब बना रहता है और आपकी तवचा जवाँ और खुबसूरत नजर आती है बियर में दो छमच पपीते का पेस्ट मिलाएए और इसे चहरे पर कुछ दे लगा कर रखिए इससे सन्बन और टैनिंग की समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों बियर और स्ट्रॉबेरी हेर मास्क जी हां दोस्तों ये हेर मास्क बेजान और नाजुक बालों के लिए बहुत ही बहपरीन है इस हेर मास्क से रूसी से चुटकारा दिलाने में काफी मदद मिलती है इस स्पाक को बनाने के लिए आपको जो समागरी चाहिए वो है तीन पकी हुई स्ट्रॉबेरी एक कप बियर दोस्तों हम आपको बताऊंगी इस पैक को बनाने की विधी सबसे पहले आप चमच से स्ट्रॉबेरी को मैश कर लें और फिर इसमें बियर को मिक्स कर लें जिससे की एक मुलायम पेस्ट तयार हो सकें अब इस पेस्ट को सिर्कित वचा पर अच्छे से लगाए फिर विस फिनिट के लिए इसे ऐसे ही लगा हुआ रहने दें अच्छा परी नाम पाने के लिए फिर बालों को शैंपो से धुलीचिए बालों का रूखापन दूर करने के लिए हेर मास दोस्तों बहुत रूखे बालों में नर्मी के लिए बीर का इस्तेमाल काफी ही ज्यादा फायदेमन है इसमें मौझूद प्रोटीन बालों की प्राकृतिक नमी बचाय रखता है बीर में बालों को चमकाने के गुन भी होते हैं जी हाँ दोस्तों, इसमें विटामिन B भरपूर मातरा में होता है, जो की बालों को मुलायम बनाता है। इसके लिए आप आदा कप बियर लीचे और इसमें दुख कब पानी मिला लीचे, इस से अपने बालों को अच्छी तरह से दो लीचे, इसके बाद बालों को साधरन पानी से ना धोएं और उन्हें यूँ ही सूखने दे, इसके लिए आप बियर शैम्पो का भी इस्तेमाल कर स सकते हैं दोस्तों ये एक प्राक्रोतिक हेर कंडिशनर है शैंपो करने की बाद बियर से बाल थोए इस से बाल चमकदार और कोमल बनेंगे बालों में लाए चमक बियर एक कमाल का शैंपो है जीहां दोस्तों जो कि बालों में काफी ज्यादा चमक लाता है बालों को चमकाने के लिए आपको एक मिक्षन तयार करना होगा, इसके लिए आपको चाहिए अंडे का सफेध हिस्सा और अपनी जरूरत के हिसाब से बियर मिलाकर बालों पर लगाईए, जिससे आप शैंपो करती हैं वैसे लगाएं, थोड़ी देर बाल इसे अच्छी तरहां से धोलीचे, बस हो के साथ ही आपके बाल खिले खिले नजर आते हैं, लेकिन दोस्तों किसी भी तरहा के स्टाइलिंग प्रोड़क्त इस्तिमाल करने से पहले, खासतोर पर बायर से पहले बालों पर बियर का हलका स्प्रे कर लीचे, जब आप बियर को बालों पर स्प्रे करेंगे तो इस से वो यह आपको जो समागरी चाहिए वो है एक कप बियर, एक प्यास और एक चोमच नारियल का तेल. इसे बनाने की वीधी, सबसे पहले एक मिकसर में प्यास को पीस लें, अब प्यास में नारियल का तेल और बियर को मिला दें, फिर इस मिक्षन को तवचा पर लगा कर कुछ मिने तक मसाज करें, फिर बीस से तीस मिने तक इसे ऐसे ही लगा हुआ रहने दें, अब बालों को पानी और शैंपू से धोलें, इस प्याक के लगातार इस्तेमाल से आपके बाल लंबे हो जाएंगे, दो मुहें बालों की समसिया से परिशान लोगों के लिए बियर बहुत ही लाबकारी होती हैं, जी हाँ दोस्तों, बियर के अंदर आप अपने बालों को डुबा कर रखेंगी तो आपके बालों की हर समसिया दूर हो जाएगी, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जान चुके हैं कि कैसे आप वियर का इस्तेमार करके अपने इत्वचा और बालों को खुबसुरत बना सकते हैं आप भी इस वीडियो में बताएंगे होम निवीडीस को ज़रूर प्राइ करें और अपने बालों में और अपने इत्पचा पर फर्ग देखें आपको और भी हल्प रिलेगे और हल्दी रिलेक्शनशिप टिप्स चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट MyDailyHealthTips.in पर विजिट करिए वेबसाइट के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है फ्रेंड्स थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो इसी तरह के और भी अच्छे-च्छे बेनिफिशल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहूंगी तब तक के लिए टेक गुट केर अफ यॉरसल थैंक यू बाई